Hello and Jai Hind student, welcome once again to your own channel Sir Tarun Rupani. Like semester 1 हमने एंटायर Commercial Application, यस, आपका सिलेबस पूरा कवर करने की कोशिश की है और आज हम करने जा रहे हैं Financial Accounting and Reporting. इस पूरा लेसन वन शॉट में, इसीलिए लेट्स सी दिस चैप्टर। तो सबसे पहले जानते हैं कि ऑर्गेनाइजेशंस दो टाइप की होती हैं। पहला ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस, अर्थात जो बिजनेस करती हैं, जो ट्रेड करती हैं, और दूसरा नॉन ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन, जिनका काम खरीदना बेचना नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग करना नहीं है। आइए दोनों में पहले डिफरेंस जानते हैं, तब हम इस चैप्टर के बारे में डिटेल में जान पाएंगे। सबसे पहला एक्टिविटीज। तो ट्रेडिंग एक्टिविटीज अर्थात ट्रेडिंग करने वाली संस्थाएं बाय करती हैं, सेल करती हैं गुड्स एंड सर्विसेज। हाँ, इनका मेन मकसद होता है बाय एंड सेल करना। जबकि नॉन ट्रेडिंग वाली क्या करती हैं, ये सिर्फ सर्विस देती हैं और वो भी किसी वेलफेयर के लिए। पर्पस, जी, ट्रेडिंग वाली ऑर्गेनाइजेशंस का पर्पस होता है प्रॉफिट कमाना। मैं और आप जो सड़क पे दुकानें देख रहे हैं, फैक्ट्रियां देख रहे हैं, ऑफिसेस देख रहे हैं, ये सब ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, सब पैसा कमाने के लिए काम करती हैं। जबकि नॉन ट्रेडिंग वाले क्या करते हैं, ये वेलबींग के लिए काम करते हैं, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए काम करते हैं। आइए कुछ टाइप्स से डिफरेंस जान पाएं, इन दोनों के क्या टाइप्स हो सकते हैं। जैसे ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस में होलसेल करने वाले, होलसेल वो बिजनेस होते हैं जो बल्क में खरीदते हैं प्रोड्यूसर से और स्मॉल स्मॉल लॉट्स में बेचते हैं रिटेलर्स को। जबकि रिटेलर्स, हाँ, जिस दुकान पे तुम और मैं चढ़ते हैं, हाँ, अगर आपने कोई वस्तु खरीदी है, पेन, पेंसिल, नोटबुक, बिस्कुट अपने लिए खरीदा है जी, तो वो सब आपने रिटेल से खरीदा है। जबकि नॉन ट्रेडिंग वाले क्या होते हैं, ये रिलीजियस पर्पस का काम करते हैं। जैसे इनके पास कोई मंदिर होगा, हाँ, मस्जिद होंगी, इनको चलाने के लिए भी नॉन ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, याद रखिएगा। और या तो कोई चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस जैसे अनाथालय, ओल्ड एज होम्स चलाने वाले ऑर्गेनाइजेशंस, या एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जैसे कि स्कूल, कॉलेजेस, ये लोग भी नॉन ट्रेडिंग का काम करते हैं। ठीक है, आइए अब एग्जाम्पल्स से समझते हैं दोनों में डिफरेंस क्या है ट्रेडिंग और नॉन ट्रेडिंग में। तो बुक स्टॉल्स, जहां पे किताबें मिलती हैं, जहां से मैं और आप बुक्स खरीदते हैं जी, ये लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं, याद रखिएगा। और या तो कपड़े की दुकान, दवा की दुकान, क्या आप मुझे दो ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस बताएंगे? हम्म, आपको बताना है टू ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस। इन दोनों के अलावा याद रखिएगा, ट्रेडिंग वो लोग हैं जो आपसे पैसा कमाना चाहते हैं, जो आपको गुड्स या सर्विसेज बेचते हैं और उससे पैसा कमाते हैं। और नॉन ट्रेडिंग का भी दो एग्जांपल मैं आगे दे देता हूं आपको। क्लब्स हो गए, स्कूल्स हो गए, इवन बहुत सारे हॉस्पिटल्स हो गए, स्पेशली जो, अ, ट्रस्ट द्वारा गवर्न होते हैं हॉस्पिटल्स, वो लोग। जी जी जी, प्राइवेट हॉस्पिटल्स नहीं, ज़्यादातर वो नॉन ट्रेडिंग नहीं रह गए हैं, वो प्रॉफिट वाले हो गए हैं। अब आगे जानते हैं, अ, बिजनेस और ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस। जी, बिजनेस और ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस प्रॉफिट कमाने के लिए काम करते हैं, तो उसके लिए उनको क्या बनाना होता है? उनके लिए बनाना होता है उनको ट्रेडिंग अकाउंट्स। याद रख लीजिए, ये नाम बड़ा ज़रूरी है। वो लोग बनाते हैं ट्रेडिंग अकाउंट्स। ट्रेडिंग अकाउंट क्या करता है? ग्रॉस प्रॉफिट, शॉर्ट फॉर्म लिख देता हूं, जीपी या ग्रॉस लॉस निकालने में मदद करता है। ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस। और क्या बनाते हैं ट्रेडिंग वाले, अर्थात ये बिजनेसमैन, ये फर्म्स क्या बनाती हैं? ये दूसरा अकाउंट बनाती हैं, नाम है profit and loss account. Profit and loss account ये क्या करता है? ये हेल्प करता है नेट प्रॉफिट में, शॉर्ट फॉर्म लिख दे रहा हूं एनएल या सॉरी एनपी या एनएल, नेट प्रॉफिट या नेट लॉस निकालने में मदद करता है। और क्या बनाते हैं इन लोग? बैलेंस शीट बनाते हैं। बैलेंस शीट फाइनेंशियल पोजीशन बताती है, नीचे मार्क कर दिया है मैंने आपके लिए। हाँ, अब तीनों ही बुक्स जो इन्होंने बनाते हैं, तीनों ही अकाउंटिंग की ये जो बुक्स बनाते हैं, मैंने आपको शो कर दिया। हाँ, ट्रेडिंग वाले पहला ट्रेडिंग अकाउंट, दूसरा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और तीसरा बैलेंस शीट बनाते हैं। जबकि नॉन ट्रेडिंग वाले क्या करते हैं? आइए नॉन ट्रेडिंग वाले ऑर्गेनाइजेशन जिन पे हमारा ये चैप्टर है, जिस पर ये पूरा चैप्टर है Financial Accounting and Reporting, उनके बारे में जानते हैं। तो क्लब्स, स्कूल्स, कॉलेजेस जो कि मेन मकसद जिनका पैसा कमाना नहीं है, वो भी तीन टाइप की बुक्स बनाते हैं। और वो तीन टाइप्स क्या है? सबसे पहला हम जानेंगे रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट। जी, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट जो कि कैश बुक को रिप्रेजेंट करती है। ठीक सुना आपने, कैश बुक को रिप्रेजेंट करती है। जो cash book business organisations, trading organisations बनाती हैं, उसी कैश बुक को ये रिप्रेजेंट करती है। मतलब इसमें रिसिप्ट मतलब जहां जहां से पैसे कैश आ रहे होते हैं वो शो करता है, और जहां जहां कैश जा रहा होता है पे करना, पेमेंट करना, उसको शो ये करता है। और दूसरा अकाउंट क्या बनाते हैं? दूसरा अकाउंट उन लोग बनाते हैं इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। जैसा कि नाम है इनकम एंड एक्सपेंडिचर, ये फर्म के प्रॉफिट एंड लॉस, जो कि, जो कि प्रॉफिट एंड लॉस ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन बनाती हैं उसका रिपीट होता है, उसका रिवीजन होता है, समझ लीजिए। बस इनको प्रॉफिट एंड लॉस जानना नहीं होता है, इसीलिए उसका नाम क्या रखा गया है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर। जबकि ट्रेडिंग वाले इसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के नाम से जानते हैं। और बैलेंस शीट तो दोनों बनाते हैं जी, बैलेंस शीट तो ये भी बनाते हैं और बैलेंस शीट का पर्पस भी सेम है, फाइनेंशियल पोजीशन जानना, फर्म की असेट और लायबिलिटी की पोजीशन जानने को हम कहते हैं फाइनेंशियल पोजीशन जानना। आइए अब रिसिप्ट एंड पेमेंट को हम आपको डिटेल में बताते हैं कि क्या होता है रिसिप्ट एंड पेमेंट। और एक इमेज इससे पहले स्क्रीन पे ऊपर देखिए, मैं आपको दिखाना चाहूंगा। और अब जी, अब देखिए तो receipt and payment, receipt and payment एक तरह की समरी ऑफ कैश ट्रांजैक्शन होता है, अर्थात सारे जो कैश ट्रांजैक्शंस हुए हैं उसको ये शो करता है। ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस इसको नहीं बनाती हैं, non trading organisations receipt and payment को बनाती हैं। कब बनाती हैं? At the end of the accounting year. Accounting year का एंड कब होता है? Thirty first March every year. क्या करता है ये? तो रिसिप्ट एंड पेमेंट जी में total cash receipts debit side में। सर ये डेबिट साइड का मतलब क्या होता है? देखिए एक रफ में डायग्राम आपको दिखा रहा हूं, ये टी शेप अकाउंट बना दिया। तो debit side is always the left side, याद रखिएगा, जबकि credit side is always the right side. ये है रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट जी। फॉर्मेट एक बार और फिर से देखिएगा, ठीक है। All cash payments are recorded in the credit side. Receipt payment payment बनाते क्यों हैं? तो रिसिप्ट एंड पेमेंट इसलिए बनाते हैं ताकि आप जान पाएं क्लोजिंग कैश या क्लोजिंग बैंक बैलेंस कितना है, कहां बचता है, यहां बचता है। हम लोग यूजुअली इसको बोलते हैं बैलेंस ब्रॉट डाउन जब बिगनिंग में होता है, और लिखते हैं कैरीड डाउन जब एंड में होता है। मैंने दोनों लिख दिया आपके लिए, ओपनिंग भी लिख दिया, कैसे, to balance brought down, B oblique D, ये ओपनिंग बैलेंस रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। और ये रहा हमारा आंसर, क्लोजिंग बैलेंस, यही निकालने के लिए इसको बनाते हैं। आइए एक डेफिनेशन भी देख लेते हैं। Receipt and payment account is nothing more than summary of cash book for a certain period, analysed, classified under suitable headings. It is the form of account mostly most commonly adopted by treasurers of societies, clubs, associations, etc. when preparing the results of the year's working. Simple है। अब जानते हैं इसके कुछ फीचर्स, फीचर्स या characteristics of receipt and payment account.
आपके लिए मैंने रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट एक बार फिर से फुल स्क्रीन कर दिया, थोड़ा ध्यान से देखिए। आप देखेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन से स्टार्ट हो रहा है और इस बैलेंस ब्रॉट डाउन के अंदर cash in hand, cash at bank लिखा हुआ मिलेगा, जबकि आप क्रेडिट साइड के सबसे नीचे ध्यान से देखिए, क्रेडिट साइड के सबसे नीचे आपको मिलेगा by balance credit down, again cash in hand और कैश एट बैंक। चलिए कुछ नेचर के बारे में इसके जानते हैं। सबसे पहला नेचर है, अर्थात इसके फीचर्स हैं कि ये एक अकाउंट है जो समरी ऑफ कैश बुक बताता है, कैश और बैंक के ट्रांजैक्शंस की एक तरह से टोटलिंग है पूरे साल की। और जो कैश इन हैंड है, अर्थात हम लोग ओपनिंग कैश इसको बोलते हैं जी, ओपनिंग कैश, स्टार्टिंग कैश। जब स्टार्टिंग कैश दिखाना होता है या बैंक बैलेंस दिखाना होता है तो हम डेबिट साइड में शो करते हैं, ठीक है। It is always shown in the debit side. Bank balance भी आप डेबिट साइड में ही शो करते हो। हाँ, ओवरड्राफ्ट अगर हो जाएगा तो ओवरड्राफ्ट मतलब होता है आपने ओवर पैसा विड्रॉन कर दिया है, इसीलिए वो क्रेडिट साइड जो कि पेमेंट साइड होती है में शो करते हैं। ये एक तरह का रियल अकाउंट होता है। सर रियल अकाउंट क्या होता है? रियल अकाउंट मतलब होता है जो रियल रूल्स को फॉलो करता है। जो रियल के रूल्स क्या है सर? रियल का रूल है debit what comes in and credit what goes out. Ji real account के रूल्स हैं, ये आपको जरूर जरूर आने चाहिए। अब आता है अगला नेचर कि सारे कैश रिसिप्ट्स, वो भली रेवेन्यू नेचर के हों या कैपिटल नेचर के हों। रेवेन्यू वो ट्रांजैक्शंस होती है जो डे टू डे होती है, अर्थात जो रेगुलर होती है, और जबकि कैपिटल नेचर के वो ट्रांजैक्शंस होते हैं जो लॉन्ग टर्म ट्रांजैक्शंस होते हैं या बड़े अमाउंट के, लॉन्ग टर्म या बिग अमाउंट के ट्रांजैक्शंस होते हैं। जैसे cash received from sale of building. अब बिल्डिंग तो आप रोज नहीं बेचते हैं ना, पर रिसिप्ट साइड में जरूर शो करेंगे क्योंकि कैपिटल ट्रांजैक्शन है, ठीक है। और रेवेन्यू ट्रांजैक्शन का एग्जांपल देता हूं, जैसे cash received for subscription, entrance fees received, revenue transaction. आइए पेमेंट्स के बारे में जानें तो इसके पेमेंट्स सारे शो करेंगे। अब वो पेमेंट कैसी भी हो, रेवेन्यू हो, कैपिटल हो, दोनों नेचर की पेमेंट शो करेंगे। हाँ, पेमेंट्स को हमेशा क्रेडिट साइड शो करेंगे। आपको ध्यान भी होगा जब हम लोग ने अभी फॉर्मेट देखा था तो उसमें आपने देखा था कि पेमेंट साइड जो होती है वो क्रेडिट साइड होती है, जबकि रिसिप्ट साइड जो आपको मिलेगी वो हमेशा डेबिट साइड मिलेगी, ठीक है। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, तो मैंने बताया था ऑब्जेक्टिव है to find the cash position. Ji closing cash को या बैंक बैलेंस को जानने के लिए बनाया जाता है। फिर रिसिप्ट एंड पेमेंट कभी भी आपको सरप्लस नहीं बताएगा या डेफिसिट नहीं बताएगा। सरप्लस एक तरह से आप कह सकते हैं नेट प्रॉफिट, यस रियल टर्म्स में इसको हाँ, समझाने के लिए कहा जा रहा है नेट प्रॉफिट या नेट लॉस नहीं बताएगा जी, फायदा या नुकसान नहीं बताएगा, बट ये सिर्फ रिसिप्ट्स और पेमेंट्स बताएगा। अब वो रिसिप्ट एंड पेमेंट चाहे कैपिटल नेचर के हों, अर्थात बड़े अमाउंट के हों, लॉन्ग टर्म नेचर के हों या रेवेन्यू नेचर के हों, जो रिकरिंग बेसिस पे होते हैं।
आइए जाने uses of receipt and payment account. Receipt and payment बड़े काम की चीज है, क्योंकि रिसिप्ट एंड पेमेंट नहीं होगा तो आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर नहीं बना पाओगे और बैलेंस शीट भी नहीं बना पाओगे। और क्या काम आता है रिसिप्ट एंड पेमेंट? एक नॉन ट्रेडिंग कंपनी के लिए, सॉरी, एक नॉन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, मैनेजमेंट के लिए एक अलर्ट का काम करता है, ताकि वो जान सके कि क्या रीजंस हैं डिक्लाइन ऑफ अर्थात फॉल ऑफ कैश रिसिप्ट, क्यों कैश रिसिप्ट्स कम हो रहे हैं और क्यों खर्चे बढ़ रहे हैं, इसको देख के वो बता सकते हैं। ठीक है, इससे वो अलर्ट हो जाएंगे। और लास्ट यूज देखते हैं, इट इन्फॉर्म्स द मेंबर्स। हाँ, याद रखिएगा नॉन ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस में मेंबर्स होते हैं, जैसे क्लब्स में हमने बताया था, है ना, स्कूल्स बताया था, इनके मेंबर्स होते हैं, ये सोर्स ऑफ इनकम्स और सोर्स ऑफ पेमेंट्स भी जान सकते हैं। सिर्फ उनको करना क्या है, रिसिप्ट एंड पेमेंट का फॉर्मेट सामने रखना है और पूरा पूरा अकाउंट क्लियर हो जाएगा, कहां कहां से पैसे आए हैं और कहां कहां पे पैसे जा रहे हैं। और जानते हैं कुछ कमियां। ऐसा नहीं है कि रिसिप्ट एंड पेमेंट में सिर्फ अच्छाइयां हैं। पहली कमी है it does not show, it does not show. जो सरप्लस जानना चाहता है, फायदा या नुकसान जानना चाहता है, उसको रिसिप्ट एंड पेमेंट से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इसमें सरप्लस या डेफिसिट दोनों नहीं होगा। और क्या नहीं करेगा, it does not indicate financial position. फिर फाइनेंशियल पोजीशन के लिए क्या देखना पड़ेगा आपको, आपको देखना पड़ेगा बैलेंस शीट, क्योंकि ये तो बैलेंस शीट है नहीं तो ये भी नहीं शो करेगा। और क्या नहीं शो करेगा, it does not disclose details of. ये तो दिखाएगा कि रिसिप्ट आ रहा है, ये तो दिखाएगा कि पेमेंट आ रहा है, बट उसका डिटेल, रमेश को बेचा कि सुरेश को बेचा, और बेचा तो कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, कितना बैलेंस बच गया, यह नहीं बताएगा। बता देगा कि रिसिप्ट हुआ, बता देगा कि पेमेंट हुआ, समझ गए। अब अगली बुक नाम है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। याद रखिएगा ये सिर्फ और सिर्फ, ये सिर्फ और सिर्फ नॉन ट्रेडिंग वाले बनाते हैं। देखिए इसके नाम में और काम में उन डिफरेंस है, ठीक सुना आपने, इसका नाम और काम उल्टा है। मैं हमेशा कहता हूं कि इसका नाम इनकम एंड एक्सपेंडिचर है, इसके नाम में इनकम एंड एक्सपेंडिचर है, पर इसका काम ठीक उल्टा है। इसका काम एक्सपेंडिचर और इनकम है जी। इसके डेबिट साइड में आपको मिलेगा एक्सपेंडिचर, शॉर्ट फॉर्म मैंने लिख दिया एक्सपेंडिचर EXP, और क्रेडिट साइड में जी, क्रेडिट साइड में इनकम मिलेगा। मतलब ये नॉमिनल अकाउंट के रूल को फॉलो करता है जी। एकदम ठीक सुना आपने, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस, ये डेबिट साइड है, याद रखिए लेफ्ट साइड ऑफ किसी भी अकाउंट का हमेशा डेबिट बैलेंस होगा, और क्रेडिट साइड में, क्रेडिट साइड में आपको मिलेगी इनकम, ठीक है, क्रेडिट साइड में इनकम मिलेगी। तो ये ये नॉमिनल अकाउंट का रूल फॉलो करता है। सर नॉमिनल अकाउंट, जी नॉमिनल अकाउंट ये कहता है डेबिट ऑल एक्सपेंसेस, ध्यान से सुन लीजिएगा, debit all expenses and losses and credit all incomes and gain. ये नॉमिनल अकाउंट का रूल है, ब्रह्मास्त्र रूल है मैं कहता हूं उसको। अगर याद कर लेंगे तो आपको बहुत काम आने वाला है। अगर आप फ्यूचर में भी, यस फ्यूचर में भी अकाउंटेंसी लगाने वाले हैं तो आपको बहुत काम आने वाला है। तो credit all incomes and gain, short form लिख दिया आईएनसी, इनकम का और गेन्स। तो ये इस रूल पे बना हुआ है। आपको यहां पर जी अगर आपका क्रेडिट का टोटल, जी क्रेडिट का टोटल लेट से दस हजार आ रहा है, जी क्रेडिट का टोटल अर्थात इनकम का टोटल दस हजार आ रहा है और एक्सपेंसेस का सारे खर्चों का टोटल आ रहा है लेट से आठ हजार, तो आपका पैसा, आपका पैसा डेबिट साइड में कम है, तो हम इसको बोलते हैं सरप्लस। इसी पैसे को बोलते हैं सरप्लस। सरप्लस हो गया जी, <laughs> कह सकते हैं सरप्लस है टू थाउजेंड। ये सरप्लस नेट प्रॉफिट नहीं है। कैसे आया देखा ना आपने, आपके एक्सपेंस का टोटल, जी मैंने अपने मन से अज्यूम्ड कहा कि आपके एक्सपेंस का टोटल एट थाउजेंड है, तो आपके पास दो हज़ार का सरप्लस हो जाएगा। ठीक इसका रिवर्स भी हो सकता है, जब आपका एक्सपेंस ज़्यादा हो जाएगा, एक्सपेंस दस होगा और इनकम साइड दस आठ होगी, एट थाउजेंड होगा, तो दो हज़ार का आपका करेक्ट डेफिसिट भी आ सकता है। तो ये सरप्लस और डेफिसिट शो करता है। चलिए एक फॉर्मेट मैं आपको ऊपर दिखा रहा हूं, थोड़ा ध्यान से स्क्रीन पर देखिए, आपको दिखेगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर का फॉर्मेट, और एक्सपेंडिचर साइड आपको दिखेगी डेबिट साइड, देखिए बड़ा सा लिखा मिलेगा आपको, लिखा मिलेगा to salary and wages, expenditure की शुरुआत हो रही है, जबकि क्रेडिट साइड में आएंगे तो वहां शुरुआत हो रही है इनकम से, बाय बाय सब्सक्रिप्शन से। चलिए मीनिंग तभी जाना आपने कि ये एक अकाउंट है जो नॉन ट्रेडिंग ही बनाती है, याद रखिएगा। क्या करने के लिए? टू फाइंड सरप्लस और डेफिसिट। और क्या करती है मैंने बताया, ये प्रॉफिट एंड लॉस के जैसा होता है। प्रॉफिट एंड लॉस जो कि प्रॉफिट वाले बिजनेस वाले, ट्रेडिंग बिजनेस वाले बनाते हैं, ये नॉमिनल अकाउंट पे बेस्ड होता है, जिसको मैंने भी डिस्कस किया और मैंने बता दिया कि अगर आपकी क्रेडिट साइड ज़्यादा होगी, जी क्रेडिट साइड अर्थात इनकम ज़्यादा होगी डेबिट साइड से, एक्सपेंस साइड से, तो आप सरप्लस में आ जाओगी। और इसका उल्टा कर दो, अगर आपकी डेबिट साइड ज़्यादा हो जाएगी क्रेडिट साइड से, तो आप डेफिसिट में चले जाओगे। याद रखिएगा जो डेफिसिट और सरप्लस है इसका ट्रीटमेंट इसके बाद कैपिटल फंड में होता है, अर्थात इसके बाद क्या करना होता है, बैलेंस शीट। आइए इसके नेचर को जानें, इसके फीचर्स को जानें। सबसे पहला फीचर यही है कि ये एक नॉमिनल अकाउंट पे बेस्ड है। मैंने बताया था नॉमिनल अकाउंट में एक्सपेंसेस और लॉसेस डेबिट में होती हैं, ये इसका ब्रह्मास्त्र रूल भी मैंने बताया था।
क्या चीज? Debit all expenses and losses और credit all incomes and gains. याद कर लीजिएगा। जो इसके ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस हैं जी, ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस है वो कैश या कैश इन हैंड और बैंक नहीं होते हैं। इसका ओपनिंग क्लोजिंग इस तरीके से नहीं होता है। ये तो रिसिप्ट एंड पेमेंट में बताया था, उसका ओपनिंग और क्लोजिंग कैश और बैंक से ही होता है। जो प्रॉफिट अगर बिजनेस ने कमाया या जो बिजनेस को कोई लॉस हुआ, हाँ, उसको हम शो करेंगे, उसको हम शो करेंगे इसमें। जबकि जो अमाउंट रिसीव हुआ सेल करने पे उसको हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे। ये जो अमाउंट रिसीव होता है सेल करने पे, इसको हम कहते हैं कैपिटल। जी, इस ट्रांजैक्शन को हम कहते हैं कैपिटल। एक एग्जांपल से समझाऊं, अगर हमने एक फर्नीचर बेचा दस हजार रुपए में, तो दस हजार रुपए को रिकॉर्ड नहीं करेंगे। क्यों रिकॉर्ड नहीं करेंगे? सेल ऑफ फर्नीचर क्यों नहीं रिकॉर्ड करेंगे? क्योंकि ये कैपिटल ट्रांजैक्शंस हैं। पर अगर फर्नीचर आठ हजार का था और हमने उसको बेचा दस हजार में, तो जो प्रॉफिट आया दो हजार, ये आया ना प्रॉफिट दो हजार का, इसको आप जरूर रिकॉर्ड करोगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर में। ठीक है, लॉस भी होगा तो भी रिकॉर्ड करेंगे। अब इनकम एंड एक्सपेंडिचर सिर्फ करंट ईयर से रिलेटेड होता है, इसका मतलब है न प्रीवियस ईयर न फ्यूचर ईयर, दोनों ईयर के रिलेटेड अकाउंट इसमें नहीं बनाते हैं। और इनकम एक्सपेंडिचर उसी मैनर में बनाते हैं, उसी तरीके से बनाते हैं जैसे ट्रेडिंग करने वाले लोग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं। इसका क्लोजिंग बैलेंस या तो सरप्लस होगा या डेफिसिट होगा, या फायदा होगा या नुकसान होगा। आओ इनके यूजेस के बारे में भी जान जाते हैं। Uses of income and expenditure, सबसे बड़ा और सबसे पहला यूज है कि ये सरप्लस एंड एक्सपेंडिचर शो करता है, इसीलिए तो बना रहे हैं, और क्या है, पर्पस ही यही है, सरप्लस या डेफिसिट जानना चाहते हैं। और it serve as a basis for preparing balance sheet. याद रखिएगा, जब, जब तक इनकम एक्सपेंडिचर नहीं बनेगा आप बैलेंस शीट नहीं बना पाओगे, ठीक है, क्योंकि यही सरप्लस या डेफिसिट कैपिटल फंड में जाकर के, यस, सरप्लस होगा तो कैपिटल फंड में ऐड हो जाएगा जी, सरप्लस होगा तो कैपिटल फंड में ऐड हो जाएगा, और डेफिसिट होगा तो कैपिटल फंड में जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। और क्या करता है, it fulfils the statutory requirement. Statutory मतलब होता है लीगल रिक्वायरमेंट। यस, ये एक लीगली कंपलसरी है सारे नॉन ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस के लिए। क्या करना, लीगली क्या जरूरी है बनाना, नॉन ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस को इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनाना लीगली कंपलसरी है, क्योंकि उनको भी अपने अकाउंट्स को गवर्नमेंट के पास वेरीफाई करने होते हैं। आइए तीसरी और आखिरी बुक्स ऑफ अकाउंट जो उन्हें बनानी होती है। याद रखिएगा बैलेंस शीट सब लोग बनाते हैं, ट्रेडिंग करने वाले भी बनाते हैं, क्योंकि बैलेंस शीट जी ये एक अकाउंट नहीं है, ध्यान रखिएगा, बैलेंस शीट के आगे अकाउंट नहीं कभी बढ़ाता है।
तो बैलेंस शीट में खास बात क्या होती है, ये मैं एक रफ एग्जांपल से पहले दिखा देता हूं, फिर आपको इसके बाद फॉर्मेट भी इसका दिखाऊंगा। तो बैलेंस शीट का लेफ्ट साइड लायबिलिटी होती है, तो एल से लेफ्ट जी, एल से लेफ्ट और एल से लायबिलिटी। इसकी लेफ्ट साइड में लायबिलिटीज होती हैं, लायबिलिटीज मतलब होता है कर्ज, और इसके राइट साइड में जी, इसके राइट साइड में होते हैं असेट्स, ठीक है, यही खास बात होती है। और इसका अंत टैली हो जाता है, इसका अमाउंट टोटल क्या हो जाएगा, मैच कर जाएगा। इसका लायबिलिटीज का टोटल और असेट्स का टोटल हमेशा क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा जी, ये साइड पूरी इक्वल हो जाएंगी, इसीलिए इसका नाम रखा गया है बैलेंस शीट। तराजू होता है ना, बीम बैलेंस होता है, बस वो है, समझ लीजिए। और मैंने कहा ना ये अकाउंट नहीं है, अकाउंट नहीं है क्योंकि इसका आंसर बैलेंसिंग फिगर में नहीं निकलता है जी, इसीलिए बैलेंस एक बैलेंस शीट एक, एक यस एक स्टेटमेंट है। आइए ऊपर आपको एक फॉर्मेट दिखा दूं, फिर आपको बैलेंस शीट की डेफिनेशन देता हूं। फॉर्मेट में आप देखेंगे लायबिलिटी साइड आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस से शुरू हो रही है, कर्जे से शुरू हो रही है, और इनका असेट साइड क्या हो रही है, कैश इन हैंड और कैश एट बैंक से शुरू हो रही है। चलिए मीनिंग जान लेते हैं सबसे पहले। तो बैलेंस शीट मैंने बताया अकाउंट नहीं है, स्टेटमेंट है, असेट्स शो करती है, लायबिलिटी शो करती है और कैपिटल भी बताती है। हाँ, कैपिटल मतलब होता है अपनी पूंजी। इसका नेचर अर्थात इसके कुछ features, balance sheet is prepared on a particular date, और वो पर्टिकुलर डेट क्या है, ईयर का एंड जी, ईयर के एंड में हम बनाते हैं बैलेंस शीट, ठीक है। और क्या करते हैं, it is prepared after the income and expenditure. इसीलिए मैंने कहा था इनकम एंड एक्सपेंडिचर के यूजेस में कहा था कि ये बैलेंस शीट बनाने के काम आता है आपको। और ये अकाउंट नहीं है, मैंने बता दिया, क्योंकि अकाउंट होता तो बैलेंस बचता जी, अकाउंट होता तो बैलेंस बचता। ये स्टेटमेंट है, इसमें बैलेंस नहीं बचता है, इसमें टोटल टोटल्स बैलेंस्ड हो जाते हैं जी, टोटल बैलेंस्ड हो जाते हैं, दोनों साइड के टोटल क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं, इसीलिए इसको कहते हैं स्टेटमेंट, ठीक है। और क्या शो करता है, ये फाइनेंशियल पोजीशन शो करता है। असेट्स राइट साइड में होते हैं, और मैंने एक तरीका बताया एल से लेफ्ट, एल से लायबिलिटी, तो लेफ्ट साइड में आपको क्या मिलेगी, लायबिलिटीज मिलेगी। और याद रखिएगा अंत में दोनों टैली होने चाहिए, वरना आपने कहीं मिस्टेक कर दी है, ठीक है। आइए इसके यूजेस के बारे में जान जाएं। तो बैलेंस शीट असेट्स को शो करती है जो बिजनेस के पास है, मतलब नॉन ट्रेडिंग के पास है। ये लायबिलिटीज को शो करती है, रिवील मतलब शो होता है, ठीक है। ये लायबिलिटीज को भी शो करती है जो कि लेफ्ट साइड में होते हैं। ये कैपिटल फंड बताती है फर्म के पास कितना है, कैपिटल मतलब होता है अपना खुद का पैसा, ओन फंड कितना है। ये फाइनेंशियल पोजीशन बनाने के लिए, फाइनेंशियल पोजीशन शो करने के लिए बनाई गई होती है। और लास्ट, इसको भी प्रिपेयर करना लीगली कंपलसरी है, स्टैट्यूटरी अर्थात लीगल रिक्वायरमेंट है इसको बनाना, हर नॉन ट्रेडिंग को इसको बनाना लीगली कंपलसरी है।
तो इस तरीके से हमने Financial Accounting and Reporting पूरा फिनिश कर दिया। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और सारे लेसन वीडियोस, ओ सर ये तो लाइन है बीच में, <laughs> ये लाइन मैं रिमूव कर देता हूँ, ये एक्सप्लेन करने के लिए मैंने बनाई थी। तो सारे लेसन वीडियोस मैं वन बाय वन अपलोड कर रहा हूं और आपसे रिक्वेस्ट है सिर्फ अपने पास मत रखिए लेसन वीडियोस को, अपने क्लासमेट्स फ्रेंड्स को भी शेयर करिए जिनके लिए मैंने ये बनाया है। और मेरा मिशन है आपको सक्सेसफुल बनाना और आपका मिशन होना चाहिए सर तरुण को हंड्रेड के पहुंचाना। So thank you and really God bless you.